आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, CHEMISTRY, PHYSICS और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hello student, आज का जो क्वेश्चन है यहाँ आपको दो स्टेटमेंट दी है, एक आपको एजर्शन एक आपको रीज़न। आपका एजर्शन क्या कह रहा है कि N two is more stable than O two, कि जो आपका नाइट्रोजन है वो आपका ओ टू से ज़्यादा स्टेबल है, और रीज़न कह रहा है कि जो बॉन्ड ऑर्डर है वो इसका क्या है आपका ज़्यादा है एन टू का ओ टू से। तो चलिए इन स्टेटमेंट को हम कंसिडर करेंगे यहाँ पे। तो अगर मैं एजर्शन की बात करूँ तो ये आपका कह रहा है कि एन टू जो है आपका ज़्यादा स्टेबल है ओ टू से। अब अगर हम किसी मॉलिक्यूल को स्टेबल बताते हैं तो कैसे, देखो जैसे सपोज़ आपका ये कोई एक मॉलिक्यूल है जिसके बीच में एक सिंगल बॉन्ड है, देन आपका एक मॉलिक्यूल है जिसके बीच में डबल बॉन्ड है, और इसमें आपका क्या है ट्रिपल बॉन्ड भी है। तो अब मॉलिक्यूल आपका कितना स्टेबल होगा ये कैसे पता चलेगा, जितना इस मतलब इसको तोड़ोगे, अगर ये आपका ईजिली टूट जाए तो वो आपका क्या है स्टेबल नहीं है। तो अब यहाँ पे क्या हो रहा है कि देखो बॉन्ड क्या हो रहा है यहाँ डबल ट्रिपल, बेसिकली आपका बॉन्ड बढ़ रहा है, बॉन्ड ऑर्डर, क्योंकि जितने नंबर ऑफ वो बॉन्ड्स बनाता है उसी को हम क्या बोलते हैं bond order. Number of bond जो वो बना रहा है वो आपका बॉन्ड ऑर्डर है। तो यहाँ पे ये आपका एक बना रहा है, ये दो तीन। अब जितना ज़्यादा ये बॉन्ड इसका ज़्यादा होगा, मतलब कि बॉन्ड ऑर्डर बेसिकली, उतना ये बॉन्ड आपका क्या होगा स्ट्रॉन्ग होगा, यानी कि आपको इसको तोड़ने के लिए उतनी एनर्जी देनी पड़ेगी, आपको इसको तोड़ने के लिए उतनी एनर्जी देनी पड़ेगी, तो ये आपका उतना स्टेबल होगा। मतलब कि यहाँ से हमें एक चीज़ समझ में आई कि जितना स्ट्रांगली बॉन्ड बन रहा होगा, यानी आपका बॉन्ड ऑर्डर ज़्यादा होगा, उतनी आपकी क्या होगी स्टेबिलिटी ज़्यादा होगी, क्योंकि उतना ही उसको तोड़ने के लिए आपको एनर्जी देनी पड़ेगी। अब यहाँ ट्रिपल बॉन्ड है तो ये बॉन्ड क्या आपका स्ट्रॉन्ग है, तो इसको तोड़ने के लिए आपको ज़्यादा एनर्जी देनी पड़ेगी, तो ये आपका मतलब क्या है सबसे ज़्यादा स्टेबल है। तो यानी हम इनका क्या निकालेंगे बॉन्ड ऑर्डर, और वहाँ से इसकी स्टेबिलिटी हम देखेंगे। तो अगर मैं एन टू की बात करूँ और कॉन्फ़िगरेशन लिखूँ यहाँ पे, तो क्या हो जाएगी, इसके पास कितने इलेक्ट्रॉन है फोर्टीन, तो ये आपका sigma one S two, then sigma one S, ये आपका क्या हो गया sigma star one S two, then हमारा क्या आता है सिग्मा टू एस टू, फिर आपका क्या आएगा sigma star two S two, फिर आपका क्या आएगा यहाँ पे pi two P X two is equal to, यानी इनकी एनर्जी आपकी क्या होती है इक्वल होती है, ये आपका टू हो गया। एंड देन हमारा क्या आता है यहाँ पे sigma two P Z two. अगर आप देखो तो यहाँ कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं two four six eight ten twelve fourteen fill हो गए, सभी के सभी क्या पेयर्ड अप है, यानी कि डायमैग्नेटिक है। अब बॉन्ड ऑर्डर निकालने का फॉर्मूला क्या होता है, one by two number of electrons in bonding minus number of electrons in anti bonding orbital. तो यहाँ पे आपके बॉन्डिंग में कितने इलेक्ट्रॉन हैं, देखिए ये आपके क्या हैं बॉन्डिंग वाले, ये two four six eight ten, ten हो गए आपके, तो यानी कि टेन हो गया। अब एंटी बॉन्डिंग में कितने हैं आपका, ये वाला और ये वाला एंटी बॉन्डिंग है, तो यानी कि फोर, तो इसका बॉन्ड ऑर्डर आपका क्या आ गया यहाँ पे तीन आ गया। अब यानी कि इसका मतलब ये कितने बॉन्ड बना रहा है आपका, तीन बॉन्ड बना रहा है। तो ये आपका इस तरीके से होता है। अब बात करते हैं किसकी, यहाँ पे हम O2 की बात करते हैं। किसकी बात करते हैं आपकी, O2 की। तो O2 की मैं कॉन्फ़िगरेशन लिखूंगी, इसके पास कितने इलेक्ट्रॉन हैं, 16। तो ये आपका सिग्मा वन एस टू, देन आपका sigma star one s two, then आपका sigma two s two, then आपका sigma star two s two, फिर आपका क्या आता है यहाँ पे sigma two p Z two, फिर आपका क्या आता है यहाँ पे pi two p x is equal to pi two p y, और यहाँ पे भी आपके क्या होते हैं दो दो इलेक्ट्रॉन। फिर मेरा क्या आता है यहाँ पे pi star two p x, इसकी एनर्जी इक्वल होती है pi star two p y के। अब आपको 16 इलेक्ट्रॉन फिल करना है, तो ये आपका two four six eight ten twelve fourteen, यहाँ पे क्या होगा एक एक इलेक्ट्रॉन इस तरीके से आएगा, क्योंकि ये आपका क्या होता है पहले सिंगल फील्ड होता है, देन इसको हम फिर डबल फिल करते हैं। 16 हो गया। अब बॉन्ड ऑर्डर अगर आप निकालो तो ये आपका वन बाई टू, बॉन्डिंग में कितने इलेक्ट्रॉन है देखिए, ये आपका two four six eight ten, bonding में आपके 10 इलेक्ट्रॉन है। एंटी बॉन्डिंग में ये आपका 2 4 एंड यहाँ पे आपका क्या है 5 6, यानी कि 6। तो यहाँ पे आपका बॉन्ड ऑर्डर क्या आ गया, ये आपका आ गया 2। इसका बॉन्ड ऑर्डर आपका क्या आ गया 2। तो अगर आप देखो तो यानी कि इसका अगर आप मैं स्ट्रक्चर ड्रॉ करूँ तो ये दो बॉन्ड बना रहा है इस तरीके से। अब आपका यहाँ पे क्या है एन ट्रिपल बॉन्ड एन है और एक आपका ओ डबल बॉन्ड ओ है। तो किसका बॉन्ड आपका स्ट्रांग होगा, इसका, इसका आपका बॉन्ड ऑर्डर भी आपका क्या है 3 है, तो बॉन्ड भी आपका स्ट्रॉन्ग है। इसका बॉन्ड ऑर्डर आपका 2 है, तो इसके कंपैरिजन में वीक है। अब ये ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है तो यानी कि ये आपका क्या होगा, स्टेबल होगा ज़्यादा, ये आपका क्या होगा, ये इससे लेस स्टेबल होगा। तो आपको एजर्शन में यही बोला गया था कि आपका N two is more stable, तो ये करेक्ट है क्योंकि एन टू का बॉन्ड क्या है आपका बेसिकली स्ट्रॉन्ग। अब सेकंड कह रहा है कि बॉन्ड ऑर्डर इज मोर, तो ये करेक्ट है, और बॉन्ड ऑर्डर ज़्यादा है इसीलिए वो आपका क्या है स्टेबल है, यानी कि एजर्शन और रीज़न दोनों करेक्ट है और रीज़न भी इसका करेक्ट एक्सप्लेनेशन है। तो ऑप्शन 1 देखो, if both are true and reason is the correct explanation, तो यानी कि ये आपका राइट आंसर हो गया, बाकी ऑप्शंस आपके यहाँ रॉन्ग हो जाएंगे। ठीक है, okay guys, thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।